मंडी शहर के सास्थित वियूली पुल में रहस्य मई परिस्तितियों में लापता बोलबबस के चालक का सव छे दिन बाद व्यास नदी से शिव मंदिर के समीप से बरामत हुआ है यह जानकारी एसपी मंडी गुर्दीव चंद शर्मा ने दी जिम खाना कलब के ठीक नीचे प व्यास में अंजनी का सव बरामत हुआ है वहीं पुलिस ने चालक का शब कबजे में लेकर जान शुरू कर दी है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मॉटम करवाने के लिए शेत्री अस्पताल भेज दिया है बता दें कि मंडी में अचानक अंजनी राना उर्फ अंजी छे दिन पहले घर जाने के लिए व्यूली पुल पर उत्रा था उस दोरान उसके साथ एक और व्यक्ती भी था वह व्यक्ती रात को घर पहुँच किया था लेकिन अंजनी घर नहीं पहुँचा था परिजनों के अनुसार शुकरवा रात बह भी पुल से कैलांग डी अपनी पत्नी मीना देवी के साथ अंतिम बार बात की थी पत्नी को बताया थे कि बस लेट है और वह घर आ रहा है उसी रात के बाद उसका मोबाइल सुच आफ हो गया था सुबह तक अंजनी घर नहीं पहुँचा तो परिजनों ने उसकी सुचना पलिस थाना सदर में दर् प्रांथी होगा अंजनी कुमार जो की पत्धर का रहने वाला था वी 22 तारीक से यह से आया था यहां चर्बाएसस की पत्रीश तेखि उसकी रात को और उसके बाद इसका साथी ढ्राइबर की इक था साथ में जो की बस में चला गया था यह बस पर ही बस से बीखुणी पु जो है इसकी डेट बोड़ी यहां पर ब्यास से रिकबर किया पुल से थोड़ा आगे आकर के पुलिसमा बरामत किया तो और पुलिसमा इसको बोड़ी को कपजे में लेकर के पोस्ट मॉर्टम के लिए बेज दिया है और आज उसका पोस्ट मॉर्टम हो रहा है तो पोस्ट मॉ